जैसे कि पिसले एपिसोर्ट में हमने देखा बेंटिनेशन गोईनर कैबिन एलिनेक्स की होम प्लानेट तक पहुँच गये थे जिसके बाद एग्रीगर के साथ फाइट किये थे एग्रीगर ने उन सबको बुरी तरके से हरा दिया था अब कैबिन के पास एक ही रास्ता था ब एक मोंस्टर बन गया है और बेंट के सारी एलिंस की पावर अब उसके पास है अब वह एक पावर की भूग के चलते यहां से चल गया था अब बेंटिनेशन बताता है कि अब कैबिन को रोकना ही होगा अगर उसको जल्दी नहीं रोका तो पुरी इंसानोंत को वह खतम कर द लेकिन काफी भागने के बावजूद भी कैबिन उसको पकड़ी लेता है और आपने पावर की यूज़ करती उसको एबजब करने लगता है लेकिन तबी वहां पर बेंटिनेशन एलिस में ट्रांसमों के पहुंच जाता है अब कैबिन और बेंट की बीच में लड़ाय होती बाद में जाके तुम्हें भी भाए खतम करी दूँगा लेकिन सबसे पहले में एलन को खतम करूँगा और वो एलन की तरफ बढ़ने लगता है लेकिन बीच रास्ते में बेंट उसको रोक लेता है और बेंट उसके तरफ एटक करने लगता है अब इन दोने की बीच में फा आखिर कैबिन को हुआ कहाई वो तो अच्छा इंसान था है ना बेन बताता है कि मेरी सारी गलती है क्योंकि मैंने उसकी अपनी अल्टिमेटिक्स की पावर एप जब करने दी इसलिए वो मॉंस्टर बन गया है अब वो किसी के बाद भी नहीं सुनता अब कैबिन जिस दिस के पास दुस्मन है उनसारी के ऊपर वो हमला करेगा और इसलिए हमें रोकनाई होगा कैबिन लैबिन को जड़ से खुतम करके हैनने कि कैबिन लैंबिन को जान से मारने के अलाबा बेन के पास कोई रास्ता नहीं ठाज़ा और इसलिए बेंटिने सने सीधा पहुँंच जाता HTML ग्वेन के पास और ग्वेन को बताता है कि ग्वेन तुम अपने मेना पाउर की यूज़ करके कैविन लैबन कहां पर है तुम पता लगा हो क्योंकि कैविन लैबन को मारना जरूरी है क्योंकि उसने कई सारे इंसान हो और कई सारे हमारे साथ ही को भी उसने नुक्सान किया है और इसलिए हमें उसको रोकना ही होगा लेकिन ग्वेन बताती है कि कैबिन को एक मौका देना चाहिए क्योंकि वो एक अच्छा इंसान है ग्वेन की कैबिन बॉइफिन है और इसलिए उसको बचाना चाहती है लेकिन बेन उसके बात में अग्री नहीं होता है कि सबसे पहले उसको खतम करना ही होगा अगर यहाँ चलता रहा तो पूरी अर्थ की सभी इंसानों को खतम करना भी लग जाएगा अब गुएंटिनेशन बेन को मदद नहीं करना चाहते थी क्योंकि अ गुएंटिनेशन कैबिन को बचाने के लिए बेन का साथ भीड़ जाती है और बताती है कि तुम ऐसा मत करो अब बेन और गुएंटिनेशन के बीच में लड़ाई होती है इस बात में क्योंकि कैबिन लाइबन को बेन मारना चाहता है गुएंटिनेशन उसको बचाना चाहत और इसलिए दोनों के बीज में फाइट होती है बैंटेन की पूरी सीरिज में पहले बार गुएंटिनेशन और बैन आपस में लड रहे अपनी पूरी तागत के साथ बैन भी एलेस में ट्रांसव होता है और गुएंट को यहापर रोकने के लिए कोशिश करता है और फूजित नोकसा नहीं पहुंचाना चाहती थी और बेंटिनेसन यहाँ से चलाми जाता है कैबिन को ढूमदने के लिए और इसलिए सीधे पहुंच जाता है वंकैनस के पास बेंट को अंदर से बहुत घुशत था कैबिन के ऊपर और इसलिए विल्कैनेस को बुरी तरीके से पिरते हुए पूछता है कि विल्कैनेस तुम तो उसके साथ साथ काम करते थे है ना तो तुम्हें उसकी लोकेशन पता होगा मुझे बताओ अगर तुम्हें नहीं बता है तो मैं तुम्हें भी मार दूँगा बेन्टिनेशन इस वाकत बहुत घुस्से में था क्योंकि बेन्ट की वज़े सही वो ऐसा बन गया था जिसके बाद उन सारे इंसानों को मारने लगा था लेकिन वेलकैनस के पास उसकी लोकेशन नहीं थी यारे ये सिलिए वेलकैनस बताता है कि मुझे नहीं पता कि कैविन लाविन कहां पर है दूसरी तरफ देखाए जाता है जहांपर गुएंट इनिशन सीधा जाती है और डार्क स्टर के साथ पहुंच जाती है और उसको मदद मांगने लगती है बता थी कि कैविन लाविन को नौर्ण फार में लाने के लिए तुम मुझे मदद करो इसके बदले में मैं तुमें पाउर दूँगा जिसलिए तुम ठीक हो सकते हो क्योंकि इसके अलावा गुएंट के पास कोई चाहरा भी नहीं था अब डार्क स्टार भी मान जाता है क्योंकि उसके बदले में उसको काफी सारे पाउर मिलने वाली थी गुएंटी नेशन कैविन को बचाना चाहती है तुम दूसरी तरव बेंटी नेशन उसको जान से माना चाहता है Gwyn TINESON भी Ben TINESON असे साथ पोंच जाता है और Ben TINESON भी डar culture को देखे हैरान होता है कहता है कि Gwyn तुमने इसके उपर कैसे भरोशा किया क्युकि ये काफ Hilfe से लाइक भी नहीं है लेकिन Gwyn बता थे कि ये हमारे मेर्महेलप कर सकते है कैबिन को नौरल फॉर्म में लाने के लिए बेन बताता है कि अब यह ऐसा कोई फाइदा नहीं है क्योंकि कैबिन ने हद पार कर चुका है हमें उसको खत्म करना ही होगा लेकिन ग्वेन उसको समझाते हुए बताती है कि बेन तुम रुख जाओ एसे भी मत सोचना क्योंकि कैबिन लावन बदल सकता है वो पहले भी ऐसा हुआ था तो फिर से वो नौर्मल फॉर्म में आया न इस थरीके से हमें उसको फिर से मदद करना होगा ताकि वो आपनी नौर्मल फॉर्म में आ सके और नौर्मल जिन्दगी जी सके अब डर श्टार भी बताता है कि मैं उसको अपनी नौर फॉर्म में ला सकता हूँ मेरा पास एक जरिया है अब ये बास से क्लियर होती है कि कैविन लाविन अपनी नौर फॉर्म में आ सकता है लेकिन कैसे आ सकता है हमें आगे बताया जाएगा अब बिन अपनी नौर्ट फॉर्म में आतर बताता है कि ग्वेन देखो अगर कैबिन ने कुछ भी किया और किसी को भी नुक्सान पहुंचाया तो उन सारी वज़े तुम होगे अब ग्वेन टीनेशन भी इसमें एगरी गरती है जिसके बाद अलग सा सीन देखाया जाता है जहाँ पर कैबिन राविन अपने रास्ते घर के अंदर जा रहा हुता है तब हमें ग्वेन टीनेशन देखाया जाती है जो कैबिन के सामने होती है अब ग्वेन टीनेशन वहाँ पहुंच गए थी ताकि कैविन को समझा सके लेकिन कैविन के पास तो काफे सारे एलियंस की पाउर थे जिसके बाद वो एक मरस्टर में बदल गया था और वो अपनी काबू में भी नहीं है गोईन को देखे बताता है कि गोईन तुम यहाँ पर क्यों आयो क्या मरने के लिए गोईन टीनेशन नमर भास में बद बताती है कि कैविन तुम रुक जाओ तुम जो भी कर रहे हैं सारा कुछ गलत है तुम अपने नौर फॉर में आने की कोशिस करो अब इस बास से वो चिड़ जाता है कि मैं जैसा हूँ ठीक हूँ और तुम मेरी रास्ते में आने की कोशि जी मत करना अगर आये तो तुम मारे जाओगी और वो काफी घुसे में बताने लगता है गुएंटेशन बताती है कि तुमने काफी चीज अच्छे अच्छे करने की कोशिस की है तुम एक अच्छे इंसान भी हो अब इस पास से कैविन को कुछ होने लगता है लेकिन वो आने के लिए दिमाग में जोड़ दे रही है लेकिन कैविन लाविन अपनी घुसे में सारा कुछ तोटवर करने लगता है और बताता है कि गुएंट तुम यहां से चले जाओ क्योंकि मैं तुम्हें हाथ भी उठा सकता हूं मैं यह नहीं चाहता हूं कि मैं तुम्हें भी ह लाव में नहीं होता और इसलिए गुएंट के उपर हमला करना लग जाता है जिसके बाद अब गुएंट भी उसकी उफर डिफेंट करने लगती है और अपनी कई सारे मैजिक को यूज़ करके उसके उपर पथर के आर्मे वेज़ देती है और उन सारी पथर के आर्मी कैवि इन सबको मार देता है और इनी की पाउर को एपजब करता है जिसके बाद उसके पाउर और पाउर बढ़ जाती है अब वो पाउर की भूका था और इसलिए बताता है कि गुएंट अब तुम भी मारे जाओगी अभी अभी जो अच्छा ही था वो अब भयानिक ग्रूप में बदल गया और वो एक मोस्टर में बदल गया वो सेतानी भासा में बताता है कि गुएंट तुमारे भी में सारी पाउर को एपजब करूँगा जिसके बाद मेरा पास और भी पाउर होगा और वो गुएंट की भी पाउर एपजब करने के लिए गुएंट को उपर हमला करने थी लेकिन ऐसा बहно ही करते हैं और आपने करते हैंस जिसके बाद 179 को आशानी करने के लिए और ऋसको तूर जाता है और इसको खीशने लगता जिसके बाद आपने एनर्जी को सारी एनर्जी गएंद के पास जो बी था वो उसके ऊपर लेने लगता है और गविन की धीरे धीरे सारी एनरजी उसके तरwig आ जाती है उसको काफी दर्द भी होता है लेकिन क्याविन बताता है कि मैं तुमारी सारी आपजब करूँगा जिसके बाद मैं तुम्हें मारी दूँगा गुइन टिनेशन काफे दर्दनाग तरीके से चीखने लगती है क्योंकि उसको काफे दर्द हो रहा था क्योंकि उसकी सारी एनरजी कैबिन इसा इलाविन सोक रहा था इसी के साथ यह आज़ी अपिसोड खतम होती है तो आगे स्टोरी हमें नेक्स एपिसोड में मिलेगी आपको नेक्स एपिसोड चाहिए तो कमेंट में बता सकते हो कि इसकी पार्ट टू भी चाहिए क्योंकि पार्ट टू में आऊसम चीज़ देखने को मिलने वाली है क्या विनलावन क्या ग्वेन की पूरी पावर के अबजब कर पाएगा या बेन आके उसको यहाँ पर छुडा लेगा या ग्वेन टिनेशन मार जाएगी हमें आगे एपिसोड में देखनी को मिलने वाली है तो आगे एपिसोड के लिए बने रहे है सो यह वीडियो कैसी लगी तो आप लाइक करके बता सकती हो कमन में बता सकती हो और चैनल पर नए हो तो और भी ऐसे वीडियो देखना चाहती हो तो चैनल को सस्काइब करके रखना क्योंकि हम बेंटन के और भी वीडियो बना रहे है सो मैं मिलूंगा आपके साथ इसकी अगले वाला पार्ट में वो आसम एपिसोड के साथ तब तक के लिए बाई बाई साइनिंग आउट अन एक्स ब्लेन